नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है कक्षा दसवीं वालों के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इतिहास का चौथा अध्याय भारत में राष्ट्रवाद। इससे पहले जितने भी अध्याय है, तीन अध्याय है, तीनों अध्याय का कंप्लीट वीडियो बन चुका है। अगर आप लोग नहीं देखे तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, जहां से जाके आप लोग को पहला, दूसरा, तीसरा सभी अध्याय को देख सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका और आसान भाषा में समझ सकते हैं। ठीक है, तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं चौथा अध्याय भारत में राष्ट्रवाद। और हाँ, इसमें संपूर्ण क्वेश्चन आंसर हम आज आप लोग को करवाने वाले एक ही वीडियो में। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं। तो चौथा अध्याय है, ठीक है, आपके बुक में भारत में राष्ट्रवाद। ठीक है, अगर आप लोग से प्रश्न पूछा जाए क्वेश्चन कि vvi है, ये प्रश्न जो है vvi आप लोग नोट कर लेंगे कि भारत में राष्ट्रवाद का उदय के कारणों का वर्णन करें तो किस प्रकार करेंगे, कैसे आंसर करना। तो सबसे पहले देखिए लिखने का जो तरीका होता है, कैसे लिखेंगे कि राष्ट्रवाद का जो होता है, भारत में राष्ट्रवाद का उद्देश्य के कारणों को का वर्णन करें तो लिखेंगे कि राष्ट्रवाद का जो शाब्दिक अर्थ होता है राष्ट्रीय चेतना, ठीक है, का उद्देश्य जिसमें राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, वादिक तथा सांस्कृतिक का एकीकरण का अभाव। ठीक है, अभाव मतलब, अभाव मतलब क्या, कमी, उसी को कहते हैं। ठीक है, तो भारत में राष्ट्रवाद का जो उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य था, क्या कारण था, उसको हम लोग लिखते हैं। तो प्रमुख जो कारण था राजनीतिक है। ठीक है, प्रमुख कारण, अगर कोई राज्य बर्बाद है, आज की डेट की मैं बात करूं तो प्रमुख कारण राजनीतिक है। राजनीति कितना गंदा है अपने भारत का, आप लोग वो सामने देख ही रहे हैं। ठीक है, अभी आप लोग वो चीज देख ही रहे हैं, राजनीति कितना खराब है, राजनीति खराब है, साथ में जो हमारे राजनेता भी हैं, जो नेता हैं, वो सारे के सारे घटिया इंसान किस्म के हैं। ठीक है, कोई सही से काम नहीं करते हैं, कोई सही से काम नहीं करते, जिस वजह से इधर का माल उधर और उधर का माल उधर करते हैं। मरता कौन है, जो बॉर्डर पे रहते हैं वो ना, उनके आज तक सुने हैं कभी किसी नेता का बेटा आज तक आर्मी बना है? नहीं बनता है, क्योंकि उनको पता है ये सारी चीज। चलिए वो चीज हम छोड़ते हैं और आते हैं राजनीतिक के बारे में आपको थोड़ा सा ज्ञान देते हैं। लॉर्ड लिंटन, ये राजनीति के बारे में लॉर्ड लिंटन और लॉर्ड रियन आगे बढ़ रही थी। समझिएगा, लॉर्ड लिंटन और लॉर्ड रियन के काल में ही राष्ट्रवाद की जो भावना है काफी आगे बढ़ रही थी। और ये बात है 1878 ईस्वी में, और 1878 ईस्वी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट हुआ था। आपको ऑब्जेक्टिव में इस तरह के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि वर्नाकुलर एक्ट कब पारित हुआ था। आप लोग कहेंगे 1878 ईस्वी में। अगर पूछा कि वर्नाकुलर एक्ट किसने पारित किया था तो आप कहेंगे लिटिन ने, ठीक है, किसने? लिटिन ने पारित किया था, ठीक है, जिसके तहत भारतीय भाषा में छपने वाली पत्रिका पर रोक लगा दिया गया था, जबकि अंग्रेजी पत्रिका, जो अंग्रेजी भाषा में पत्रिका छपती थी उस पर रोक नहीं लगाया गया और इसी बात को लेकर भारतीय लोगों ने विरोध किया, ठीक है। अब आती है बात अठारह सौ अठारह सौ उनासी ईस्वी का, 1879 ईस्वी का, ठीक है, में लिटिन, क्या है, लिटिन के द्वारा शास्त्र अधिनियम पारित किया गया और जिसके तहत कहा गया अगर भारतीय लोगों अस्त्र शस्त्र रखते हैं तो उन्हें लाइसेंस बनाना होगा, ठीक है। अस्त्र शस्त्र मतलब का बंदूक भाला उला जो रखते हैं उसे क्या करना पड़ेगा, लाइसेंस बनाना होगा, जबकि अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजों के लिए, ठीक है, ऐसा नियम नहीं था। इस बात को भी लेकर जमकर विरोध किया गया और राष्ट्र भावनाओं का विकास किया गया। अब आते हैं दूसरा मेन फैक्ट जो है आर्थिक कारण। अंग्रेजों ने भारत में उपनिवेश की आर्थिक नीति को अपनाकर भारतीय अर्थव्यवस्था को जमकर शोषण किया और भारतीय उद्योग धंधा को सहायता की, ठीक है। उसने क्या किया कि अंग्रेजों ने भारत में उपनिवेश के अधिक क्या किया उसने कि भारत में उपनिवेश की आर्थिक नीति को अपनाकर, ठीक है, उसने अंग्रेजी, अंग्रेज इंसान ने क्या किया कि भारत, भारत का जो था आर्थिक नीति को अपनाकर भारतीय अर्थव्यवस्था को, भारतीय का भारत, भारत का जो अर्थव्यवस्था था उसका जमकर उसने शोषण किया, ठीक है, उसका शोषण किया और भारतीय उद्योग धंधा को सहायता की, ठीक है। और, और आते हम लोग ये तीसरे मेन फैक्ट सामाजिक कारण के बारे में समझ लीजिए। अंग्रेजों ने भारतीय लोगों के साथ काले और गोरे रंग का भेदभाव किया। जो अंग्रेज था ना बहुत गोरा था, भूरा कलर का था, लेकिन हम लोग में जो है सांवले कलर के थे। कौन? भारतीय जो है सांवले कलर के, काले रंग के होते हैं, ठीक है। काले गोरे का भेदभाव किया तथा 1815-70, ठीक है, 1850-70 के सिपाही जो थे, ये याद रखिएगा, 1850-70 के सिपाही विद्रोह में, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? 1857, ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है। विद्रोह में हिंदू, मुस्लिम हिंदू मुसलमान की जो एकता को तोड़ दिया, ठीक है। देखिए अब वो जो अंग्रेज था बड़ा दिमाग वाला था, घटिया इंसान, बड़ा दिमाग से खेल करता था। उसने क्या किया, अंग्रेज ने पहले क्या किया उसने कि काले गोरे रंग का भेदभाव किया। उसके बाद भी 1850-70 के सिपाही विद्रोह में हिंदू मुसलमान को एकता तोड़ दिया। जो हिंदू और मुसलमान थे यहाँ भारत में, उसकी एकता में तोड़ करवा दिया, लड़ाई झगड़ा करवा दिया। और यहां तक कि भारत के लोगों को रेलगाड़ी में अंग्रेजों के साथ बैठने की जो है इजाजत नहीं था। अंग्रेज जो थे अपराध करे तो मामूली दंड किया जाता था, जबकि भारत के लोगों को कठोर से कठोर दंड दिया जाता है। ये अंग्रेज जो है बड़ा बदतमीज इंसान थे। हम लोग जो आजाद हुए हमें ऐसे आजादी नहीं मिला है, बहुत कुछ झेलना पड़ा था उस दिन, ठीक है। हमें ऐसे आजादी नहीं मिला है जिसे आज के नेता जो है अपने देश को बुराने में नेता का जो हाथ होता है उसे ये पता नहीं है जो आजादी किस प्रकार मिली थी। अरे उसे ये पता नहीं होगा तभी तो इतना जालिम तरह काम करते हैं, अपने देश के लिए खराब काम करते हैं, अन्यथा वो करते ही नहीं करते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं आगे, और अगर उसमें भावना में जाएंगे तो बहुत दूर चल जाते हैं, ठीक है। तो भारत के लोगों को कठोर दंड दिया जाता था और भारत के लोगों के पास नौकरी के पद में उच्च नीच का भाव भेद किया जाता था, ठीक है। अब यहाँ नौकरी के लिए भी उच्च नीच का भेदभाव किया जाता था अंग्रेज द्वारा। मतलब उनका एक ही था कि इन दोनों के बीच में लड़ाई लगाए, मतलब भारतीय जो है एक भारतीय से लड़ाई झगड़ा करे, ये था उसका मेन चीज, ठीक है। तो ये खत्म हो गया। आप लोग इस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे, vvi था। और आइए अगले प्रश्न की ओर आते हैं, और ये भी जो है बहुत बार पूछा गया है, आप लोग देख लेंगे, बिल्कुल आसान तरीका से समझाते हैं। <clears throat> और वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, आप लोग लाइक करने में बहुत ज्यादा कंजूसी करते हो, वीडियो को जितना हो सके आज लाइक आना चाहिए, ठीक है। हम टारगेट नहीं देते हैं, बट आप लोग जितने भी देख रहे हो सभी के सभी लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आप लोग को आगे भी मिलता रहेगा। प्रथम विश्व युद्ध का, प्रथम विश्व युद्ध का भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के साथ अंत संबंधों का विवेचना करें। तो बात आती है कब की 20वीं शताब्दी के विश्व इतिहास में प्रथम विश्व युद्ध को एक महत्वपूर्ण घटना माना जाता है, जिसका प्रमुख कारण यूरोपियन उपनिवेशक तथा साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा का होना। इस युद्ध की शुरुआत अठारह सॉरी उन्नीस सौ चौदह में हुआ था और 1918 तक चला, 4 साल तक, ठीक है। और यह युद्ध जो है दो देशों के बीच लड़ा गया था। यह युद्ध जो है दो देशों के बीच लड़ा गया था। प्रथम विश्व युद्ध की बात कर रहे हैं, ठीक है। दो देशों के बीच लड़ा गया था। अब देखिए दो देश जो था इसमें अलग-अलग इंसान जो शामिल थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे धुरी राष्ट्र और यहाँ पे मित्र राष्ट्र, ठीक है। ये धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र समझ लीजिए, America, Swiss, France, Japan, Italy, England एक साथ थे और जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और हंगरी एक साथ थे, ठीक है। और ये दोनों में बहुत ज्यादा लड़ाई चल रहा था। ये जो थे मित्र राष्ट्र थे, ये दो मित्र राष्ट्र थे और ये धुरी राष्ट्र थे, ये दोनों के बीच जो है लड़ाई चला था। तब ये इसके जो साथ देने आगे अमेरिका, जापान, इटली, इंग्लैंड और इधर जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और हंगरी थे। अब यहां से समझिए, अच्छी तरह से समझ में आएगा। ब्रिटेन भारतीय उपनिवेश पर अधिकार जमाना चाहता था जो ब्रिटेन थे, तथा एक उत्तरदायी सरकार का गठन करना चाहता था। इसके द्वारा भारत में आयात शुल्क टैक्स लगाकर अधिक से अधिक लाभ कमाया। अंग्रेजों ने भारतीय लोगों से वादा किया था कि अगर, अगर हम प्रथम विश्व युद्ध में जीत जाएंगे तो आपको स्वराज दे देंगे और किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होने देंगे, ठीक है। अब परिणाम क्या हुआ कि युद्ध खत्म होने, होने के साथ ही भारत की आर्थिक स्थिति जो है दयनीय हो गई और क्योंकि वस्तु के दाम में जो है दोगुना वृद्धि हो गया, अंग्रेजों ने भारतीय जनता को जनजीवन को जो है अस्त व्यस्त कर दिया, ठीक है। क्या कर दिया? अस्त व्यस्त कर दिया। तो बिल्कुल आप लोग को प्रथम विश्व युद्ध के बारे में अगर आए लिखने के लिए तो इस प्रकार लिखेंगे, प्रथम विश्व युद्ध, युद्ध भारतीय आंदोलन के साथ अंत संबंध का विवेचना करें तो इस प्रकार हुआ था। भारत जो अंग्रेज थे उसने क्या कहा था, भारतीय को बोला था अगर हम विश्व युद्ध जीत जाएंगे तो आपको स्वराज दे देंगे और इस किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होने देंगे। लेकिन जैसे ही युद्ध खत्म होता है भारत की जो आर्थिक स्थिति थी वो और भी दयनीय हो जाती है, क्योंकि वस्तु के दाम में जो है दोगुना हो जाते हैं और अंग्रेज जो है भारतीय जनता का जनजीवन को अस्त व्यस्त कर देते हैं। महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण प्रश्न आपको हम आज दे रहे हैं, इसलिए वीडियो बोले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। vvi प्रश्न, ये भी चंपारण सत्याग्रह से आप क्या समझते हैं? तो मेरे भाई आप लोग को लिखना, अप्रैल 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण जिला में गांधी जी के नेतृत्व में एक आंदोलन चलाया गया था जिसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। इसमें बिहार और बंगाल के किसान अपने खेतों में धान, गेहूं, मक्का की खेती करना चाहते थे, लेकिन गैरों जो गोरे थे, ठीक है, सॉरी गोरे जो थे अंग्रेज जमींदारों ने जबरदस्ती नील की खेती करने के लिए बोला जाता था कि तुम लोग नील की खेती करो।
ठीक है, और उसके लिए मजबूर कर दिया गया था। 20 कट्ठा खेत में, 20 कट्ठा खेत में 3 कट्ठा नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया गया था, जिसे 3 खटिया प्रणाली भी कहा जाता था। बात समझ में आई मेरे भाई? फिर से समझना बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चंपारण सत्याग्रह से आप लोग क्या समझते हैं, ये लॉन्ग टाइप में पूछ देगा। आप लोग लिखेंगे अप्रैल 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण जिला में महात्मा गांधी के नेतृत्व में एक आंदोलन चलाया गया था, जिसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता था। इसमें बिहार और बंगाल के किसान अपने खेतों में धान, गेहूं, मक्का की खेती करना चाहते थे, लेकिन वहां के जो अंग्रेज थे, जमींदार ने जबरदस्ती नील की खेती करवानी चाहती थी और मजबूर कर दिया था इस चीज को करने के लिए। अगर आप, अगर 20 कट्ठा खेतों में 3 कट्ठा नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया था, अगर आपके पास 20 कट्ठा जमीन है, 20 कट्ठा जमीन है, उसमें 3 कट्ठा नील की खेती होनी चाहिए, क्योंकि नील जो है, नील एक प्रकार का ऐसा फसल था जिसे खेत में लगे, जिस खेत में लगे उस खेत की मिट्टी को उर्वरा शक्ति का जो है कमजोर कर देती, उत्पादन करने की क्षमता को वह कमजोर कर देती थी और किसानों की स्थिति का एकदम दयनीय हो गई थी। और बिहार और बंगाल की जो किसान, किसान जो थे रोने लगे, जिसे देखकर राजकुमार शुक्ला, याद रखेंगे राजकुमार शुक्ला ने कहा, राजकुमार शुक्ला को न रहा गया और उसने हल्दी, सॉरी यहाँ पे जल्दी है, ठीक है, उसने जल्दी से गांधी जी को बुलाया और गांधी जी को कहने पर अवैध वसूली 25% और 3 कठिया प्रणाली को वापस ले लिया, ठीक है। तो इस तरह से हुआ था ये कहानी चंपारण सत्याग्रह की। आप लोग लिख देंगे, इतना गला फाड़ फाड़ के बोल रहे तो आप लोग समझ ही सकते हैं। और vvi भी था, ये भी vvi है। आज जो भी प्रश्न है बहुत ही ज्यादा vvi है, आपको भी लग भी रहा होगा, ठीक है। आप कमेंट करके बताना कि सर ये vvi है या नहीं है, आपको खुद समझ में आ रहा है सारे के सारे प्रश्न जो आज हम लिए हैं सब vvi प्रश्न है, ठीक है। आइए, रॉलेट एक्ट से आप क्या समझते हैं? तो रॉलेट एक्ट की घटना मार्च 1919 ईस्वी में घटा था, जिसमें शक जो था, जिसमें शक और संदेह के आधार पर किसी भी भारतीय लोगों को पकड़कर जेल में बंद कर दिया जाता था। अब रॉलेट एक्ट से आप क्या समझते हैं? तो आंसर लिखना मेरे भाई, रॉलेट एक्ट की घटना मार्च 1919 ईस्वी को घटा था, जिसमें शक या संदेह के आधार पर किसी भी भारतीय नागरिक को पकड़कर जेल में बंद कर दिया जाता था, जिसे रॉलेट एक्ट के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और इसमें अंग्रेजों ने भारतीय जनता पर तरह-तरह की अत्याचार किए तथा यो जो वहां पे भोजन में बासी भोजन तथा गंदे नालियों का पानी पीने को मिलता था। इसे इस एक्ट के तहत एक्ट के तहत ना अपील ना दलील, ठीक है, ना वकील ना किसी भी प्रकार का कोई सुनवाई होता था, जिसके कारण इसे काला कानून भी कहा जाता था। आइए फिर से एक vvi question है, जलियांवाला बाग हत्याकांड से आप लोग क्या समझते हैं? भाई मेरे, आप लोग को ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। याद रखना 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को पंजाब के अमृतसर, पंजाब के अमृतसर में घटा था। और इसमें भारत के दो महान क्रांतिकारी डॉक्टर नेता डॉक्टर सर्वपल्ली एवं शेखुद्दीन किचुल, ठीक है, किचलू, सॉरी किचलू, शेखुद्दीन किचलू को 9 अप्रैल 1919 ईस्वी को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसके कारण पूरे देश में जो है खलबली मच गई थी। इस बात को लेकर भारतीय जनता ने आपस में मिलकर जलियांवाला बाग में एक सभा का आयोजना रखा था। अब देखिए कहानी कुछ ऐसा है जलियांवाला बाग हत्याकांड का। ऐसे इस कांड, ये कांड जो हुआ था 13 अप्रैल 1919 को, ये चीज समझ में आ गया था। और कहाँ हुआ था तो पंजाब के अमृतसर में घटा था। और इसमें जो है दो महान क्रांतिकारी नेता डॉक्टर सर्वपल्ली, सॉरी डॉक्टर सत्यपाल और एवं शेखू, सत्यपाल यहाँ पे डॉक्टर सर्वपल्ली नहीं समझना, सत्यपाल एवं शेखुद्दीन की चालू को 9 अप्रैल 1919 ईस्वी को गिरफ्तार कर लिया गया था। और देश में जो है इस बात को लेकर खलबली मच गई थी, इसी बात को लेकर कि भाई किस प्रकार उसे छुड़ाया जाए। तो आपस में मिलकर जलियांवाला बाग हत्या, सॉरी जलियांवाला बाग में जो है एक सभा का आयोजन रखा गया, जिसमें 20,000 व्यक्ति शामिल हुए थे। लेकिन अचानक अंग्रेजों का प्रधान जनरल डायर, कौन? जनरल डायर ने अपने सैनिकों को गोली चलाने का आदेश दे दिया, जिसमें सरकारी गवाह सॉरी सरकारी गवाही के अनुसार तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए, परंतु मरने वालों की संख्या हजारों से अधिक थी। कहा जाता है कि इस बाग में खून की नदियां बह गई थी, ठीक है, इस बाग में खून की नदियां बह गई थी। तो आप लोग इतना आप लोग लिख सकते हैं, बिल्कुल सटीक लिखना है, जो लिखना है सटीक लिखना। अब फिर से एक vvi प्रश्न देखिए, सारे के सारे प्रश्न vvi है। तो आइए खिलाफत आंदोलन के बारे में समझते हैं। खिलाफत आंदोलन से क्या समझते हैं? तो इस आंदोलन की शुरुआत 1919 ईस्वी में तुर्की के मुसलमानों और अंग्रेजों के बीच हुआ था, जिसमें तुर्की को बुरी तरह से हार हो गई तथा तुर्की के खलीफा पद और ओटोमन साम्राज्य विघटित हो गया। अंग्रेजों ने तुर्की के मुसलमानों के साथ काफी अत्याचार किया और इस आंदोलन का जो नायक था अली बंधु था। कौन थे? अली बंधु। इस आंदोलन का नायक कौन थे? अली बंधु था। और अली बंधु जिसे आप देखिए यहाँ पे ये समझ लीजिए, अली बंधु मोहम्मद अली शौकत अली, ठीक है। इस बात को लेकर तुर्की के मुसलमान और भारतीय मुसलमान आपस में मिलकर अंग्रेजों का जो है विरोध किया। इसमें गांधी जी के द्वारा हिंदू और मुसलमान की एकता को स्थापित करने की कार्य किया। बिल्कुल समझ में आ गया। फिर से एक vvi प्रश्न है, सारे के सारे प्रश्न जो है इसमें बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान देना मेरे भाई। असहयोग आंदोलन एक जन आंदोलन था, कैसे, आइए समझते हैं। बिल्कुल, तो हम वास्तविक रूप से कह सकते हैं कि असहयोग आंदोलन एक जन आंदोलन था, ना कि सामाजिक आंदोलन था। इस आंदोलन की शुरुआत अगस्त 1920 ईस्वी में गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, जिसमें बूढ़े, बच्चे, जवान, महिलाएं की अहम भागीदारी थी। इसमें अंग्रेजी सरकार के ताकत को कमजोर करने का प्रयास किया गया तथा महिलाओं के द्वारा जगह-जगह पर धरना देकर शराब की दुकान बंद करवा दी गई। इसमें मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने वकालत करना छोड़ दी। इस आंदोलन में कहा गया कि विदेशी वस्तु में आग लगा दी जाए और स्वदेशी वस्तु को अपनाया जाए। भारतीय जनता ने सरकार के द्वारा सरकारी जो कॉलेज और विद्यालय थे उसका भी बहिष्कार कर राष्ट्रीय शिक्षा पर जोर दिया। युवाओं के द्वारा रेल की पटरी उखाड़ दी गई और बैंकों में ताला मार दिया गया। इस आंदोलन में धुआं जो है छूत, देखिए यहाँ पे इस आंदोलन के जो है, इसी आंदोलन में छुआछूत की जो भावना था, अंत तक हिंदू मुसलमान की एकता को स्थापित करने का प्रयास किया। परंतु चौरा, चौरी चौरा जो हत्याकांड की जो घटना हो जाने के कारण गांधी जी ने इस आंदोलन को आपस ले लिया। समझ में आ गई सारी चीज। आइए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। मोपला विद्रोह से आप क्या समझते हैं? ठीक है, तो ये जो मोपला विद्रोह से आप क्या समझते हैं लिखेंगे 1921, ईस्वी में मुसलमान और जमींदारों के बीच केरल के मालाबार तट के पास एक विद्रोह हुआ था, जिसमें मोपला मोपला विद्रोह के नाम से जाना जाता है। मोपला मुसलमान थे। इस विद्रोह में मुसलमानों पर तरह तरह के अत्याचार किया गया, जिसमें दस हजार लोगों की मौत हो गई तथा पचास हजार लोगों की लोगों को जो है बंदी बनाया गया। और इस विद्रोह का जो है समर्थन गांधी जी, शौकत अली और मौलाना अबुल कलाम आजाद ने किया था। क्लियर हो गया। <clears throat> अब जो मेन क्वेश्चन की ओर आते हैं, जो vvi है, चौरी चौरा, ठीक है, चौरी चौरा हत्याकांड से क्या समझते हैं? देखिए, चौरी चौरा जो हत्याकांड से आप क्या समझते हैं, अगर पूछते चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था, तो ये भी आप लोग को ध्यान में रखना है। देखिए, बात है 5 फरवरी 1922 ईस्वी में की, ठीक है, गोरखपुर के देवरिया जिला में, ठीक है, गोरखपुर के देवरिया जिला में 22 पुलिस कर्मियों को जिला जिंदा जो है जिंदा जेल में जला दिया गया था। समझ में आ रही बात? चौरी चौरा हत्याकांड से आप क्या समझते हैं, तो लिखना है 5 फरवरी 1922 ईस्वी को गोरखपुर के देवरिया जिला में 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जेल में जला दिया गया था, जिसे चौरी चौरा हत्याकांड कहते हैं। और इस घटना के का होने का जो है प्रमुख कारण था खदान वस्तु के दाम में वृद्धि तथा जगह जगह पर शराब की दुकान खोल रखी थी, जिसके विद्रोह में यह कांड हुआ था। ठीक है, इतना लिख देंगे आप लोग के लिए काफी है, ज्यादा लिखना नहीं, जितना लिखे सटीक लिखे। vvi प्रश्न की ओर आते हैं। असहयोग आंदोलन के कारण और परिणाम को लिखें। सबसे पहले तो अपन लोग कारण समझ लेते हैं। खिलाफत आंदोलन का आंदोलन का मुद्रा, सबसे पहला टॉपिक रखते हैं। असहयोग आंदोलन का कारण और परिणाम को लिखें। सबसे पहले कारण समझ लीजिए। खिलाफत आंदोलन का मुद्रा, ये टॉपिक रखते हैं। और इस आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ ईस्वी, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था और तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ईस्वी के तुर्की को के जो मुसलमान और अंग्रेजों के बीच हुआ था, जिसमें तुर्की जो है बुरी तरह से हार गई तथा तुर्की खलीफा पद तथा ओटोमैन साम्राज्य विघटित हो गया। अंग्रेजों ने तुर्की के मुसलमानों पर काफी अत्याचार किया और इस आंदोलन का जो है नायक अली बंधु था। कौन थे? नायक अली बंधु था, जो अली बंधु मोहम्मद अली और शौकत अली थे। इस बात को लेकर तुर्की के मुसलमान और भारतीय मुसलमान में आपस में मिलकर अंग्रेजों का विरोध किया और इसमें गांधी जी के द्वारा हिंदू और मुसलमान की एकता को स्थापित करने का कार्य किया। दूसरा आते हैं जिसमें हम आपको बता रहे हैं पंजाब सरकार की बर्बर असभ्यता। पंजाब सरकार की बर्बर असभ्यता के बारे में समझ लीजिए। जलियांवाला बाग हत्याकांड का जो घटना हुआ था 13 अप्रैल 1919 को पंजाब के अमृतसर में घटा था, जिसमें भारत के दो क्रांतिकारी नेता डॉक्टर सत्यपाल सत्यपाल एवं किचालू को उन 9 अप्रैल 1919 ईस्वी में गिरफ्तार कर लिया गया था। और इसी बात को लेकर भारतीय जनता ने आपस में मिलकर बात करने के लिए जलियांवाला बाग में एक सभा का आयोजन किया, जिसमें बीस हजार व्यक्ति शामिल थे। लेकिन अचानक अंग्रेजों के प्रधान जनरल डायर ने अपने सैनिकों को गोली चलाने का आदेश दे दिया, जिसमें सरकारी गवाह को सरकारी जो गवाह बनाया गया था उसके अनुसार तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए, लेकिन मरने वालों की जो संख्या थी हजारों थी। अब यहाँ पे देखिए बीस हजार व्यक्ति था और बीस हजार में सिर्फ तीन सौ उनासी व्यक्ति की मौत होगी, जबकि चारों तरफ से गोलियों का धर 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 मारना स्टार्ट कर दिया गया था। और जो सरकारी गवाह बनाया गया था उसमें इतना ही बताया गया कि इतना ही व्यक्ति मरा था, जबकि हजारों हजार संख्या में वहां पे मौत हुई थी। कहा जाता है कि इस बाग में खून की नदियां बह गई थी। अब दूसरे चीज के बारे में समझते हैं, स्वराज की प्राप्ति। अभी तो हम लोग कारण समझ रहे हैं, ठीक है, उसके कारण के बाद परिणाम भी समझेंगे। अंग्रेजों ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय जनता से यह वादा किया था, अगर हम प्रथम विश्व युद्ध जीत जाएंगे तो आपको स्वराज दे देंगे और आपको किसी भी प्रकार की समस्या होने नहीं देंगे। और जैसे ही उसने विश्व युद्ध जीता, सामानों का जो है दाम दो गुना कर दिया, जिससे भारत का जो है आर्थिक स्थिति बिल्कुल खराब हो गया था। ये चीज मैंने पहले भी बताया। परिणाम, चौरी चौरा का हत्याकांड 5 फरवरी 1922 ईस्वी को गोरखपुर के देवरिया जिला में 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जेल में जला दिया गया था, जिसे चौरी चौरा का कांड कहते हैं। इस चौरी चौरा कांड हत्याकांड के चलते इस आंदोलन का आंदोलन को जो है वापस ले लिया गया था। बात समझ में आ गया पूरा।
आइए अगला समझते हैं, क्वेश्चन है ए I T you see क्या है। ए I T you see का जो पूरा नाम होता है all India trade union Congress, ठीक है, all India trade union Congress, जिसकी स्थापना जो है 31 अक्टूबर 1920 ईस्वी में हुआ था, मुंबई में किया गया था। कहाँ किया गया था? मुंबई में किया गया था, जिसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय और सचिव जमुना लाल वाजपेयी थे, ठीक है। बाकी चीज समझ में आ गया? ये चीज नहीं समझ में आया? I T sorry A I T U C का जो पूरा नाम है all India Congress, all India trade union Congress, और जिसकी स्थापना किया गया था तो 31 अक्टूबर 1920 ईस्वी में मुंबई में किया गया था, और जिसके प्रथम अध्यक्ष जो थे, पहला अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे और सचिव जो थे जमुनालाल वाजपेयी थे। और इसका जो उद्देश्य था, मेन उद्देश्य किसानों एवं मजदूरों की समस्या का समाधान करना। आइए अगला प्रश्न करते हैं, vvi है, बिल्कुल गौर करके समझना। स्वराज्य पार्टी दल क्या था, इसके उद्देश्य को लिखें। 1923 ईस्वी में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा एक पार्टी का गठन किया गया था जिसे स्वराज पार्टी कहा जाता है, जिसके इसके प्रथम अध्यक्ष भी चितरंजन दास और सचिव जो थे मोतीलाल नेहरू ही थे। ठीक इसके पहले असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था, जिसके प्रमुख कारण चौरा चौरी हत्याकांड था, जिसमें 22 पुलिसकर्मियों की जो है जिंदा जेल में जला दिया गया था। और इसी पार्टी के प्रस्ताव को कांग्रेस अधिवेशन में 1922 ईस्वी में पेश किया गया था, जो असफल साबित हुआ। इसे कांग्रेस नेताओं के दिल पर चो-, गहरा चोट आया। और उद्देश्य क्या था, आइए समझते हैं। उद्देश्य था स्वराज की प्राप्ति, दूसरा उद्देश्य था सरकार पर दबाव डालकर अपनी मांग की पूर्ति करना, और तीसरा उद्देश्य था 1919 ईस्वी में सुधार अधिनियम के समाप्त किया जाए। ये सारा था। क्लियर हो गया, बात, सारी बात समझ में आ रही है आप लोग को। और वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, और हाँ ये आप जरूरी नहीं आप एक ही दिन में सारा का पूरा का पूरा वीडियो देख लें, जरूरी नहीं, क्योंकि ये वीडियो अभी और भी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी यहीं तक पहुंचे हैं और सारे आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ाएंगे, आप बाद में भी देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। आइए क्वेश्चन समझते हैं। जतरा भगत पर टिप्पणी लिखें। तो जतरा भगत का जो जन्म हुआ था 1888 ईस्वी में हुआ था, झारखंड के गुमला जिला में हुआ था। इन्होंने अंग्रेजों को खुलकर विरोध किया और सामाजिक तथा समाज के क्षेत्र में काफी विस्तार किया। इन्होंने आदिवासियों को कहा कि मांस और मदिरा का सेवन ना करो और ना नाच गान करो।
ठीक है, जतरा भगत पर टिप्पणी लिखने के लिए आए। बस ये छोटा सा एक टॉपिक है, आप लोग को लिख देना है। जतरा भगत का जन्म अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था, झारखंड के गुमला जिला में हुआ था और इन्होंने अंग्रेजों को खुलकर, अंग्रेजों का जो है खुलकर इसने विरोध किया और सामाजिक तथा समाज के क्षेत्र में काफी इसने विस्तार किया। इन्होंने आदिवासियों को ये भी कहा था मांस और मदिरा, मदिरा मतलब होता है शराब, ठीक है, उसका सेवन ना करो और ना नाच गान करो, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, मेरठ षड्यंत्र से आप क्या समझते हैं? तो मेरठ में जो षड्यंत्र हुआ था की घटना है, षड्यंत्र, ठीक है, की घटना हुआ था मार्च उन्नीस सौ उनतीस में घटा था, जिसमें 31 श्रमिक नेताओं को मौलिक अधिकार से अंग्रेजों ने वंचित कर दिया और मेरठ में लाकर उस पर मुकदमा दायर कर दिया, जिसे मेरठ षड्यंत्र कहा जाता है। छोटा सा टॉपिक था, बस बिल्कुल इसी तरह समझिए कि मेरठ षड्यंत्र जिसे आप क्या समझते हैं। तो मेरठ षड्यंत्र की घटना मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में घटा था, जिसमें 31 श्रमिक नेताओं को मौलिक अधिकार से अंग्रेजों ने वंचित कर दिया था और मेरठ में ला जा उसको ले जाकर उस पर मुकदमा दायर कर दिया, जिसे मेरठ षड्यंत्र कहा जाता है। आइए और एक और vvi प्रश्न की ओर लेके चलते हैं आप लोग को, ठीक है। मजा आ रहा होगा वीडियो देखने में, क्योंकि ये बहुत कम बच्चे को सोशल साइंस समझ में आता है, ठीक है, लेकिन हम अपने कोशिश के अनुसार आपको एकदम अपने भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो अच्छा ही लग रहा होगा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। और मेरा टारगेट है कि आप लोग का जल्द से जल्द ये हिस्ट्री और जितने भी सोशल साइंस में जितने भी सब्जेक्ट है सभी सब्जेक्ट को खत्म करें इसी प्रकार, इसलिए वीडियो तो हम थोड़ा लंबा बनाएंगे ही, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं जिसे देखना हो। तो आर्थिक संकट महामंदी से आप लोग क्या समझते हैं? तो अर्थतंत्र से उत्पन्न वह प्रणाली जो कृषि, उद्योग, व्यापार के विकास को रोक दे, उसे आर्थिक संकट कहा जाता है। तो मेरे दोस्त, आर्थिक संकट की शुरुआत जो है 1925 ईस्वी में अमेरिका में हुआ था, जिसमें सबसे बुरा परिणाम अमेरिका को झेलना पड़ा था, क्योंकि इस समय भयंकर बाढ़ के साथ साथ सुखाड़ भी आया था, जिससे सफल में पैदावार जो होता भारी कमी मात्रा में हुई थी, मतलब बहुत कम हुआ था, जिसके कारण वस्तुओं का जो है दाम बेतहाश वृद्धि हो गया, मतलब अधिक उसमें वृद्धि हो गया, और कल कारखाना भी बंद हो गया। अमेरिका का 4000 बैंक डूब गया तथा 10 लाख तथा यहां देखिए एक लाख दस कल कारखाने जो है ठप हो गया, ठप हो गया मतलब बंद हो गया। समझ में आ रही बात? तो ये था किस प्रश्न का कि आर्थिक संकट और महामंदी से आप क्या समझते हैं। तो अर्थतंत्र से उत्पन्न वह प्रणाली जो कृषि उद्योग और व्यापार को विकास को रोक दे उसे आर्थिक संकट कहते हैं। आर्थिक संकट जो है एक बार शुरुआत हुआ था 1925 ईस्वी में अमेरिका से हुआ था, ठीक है। और इसमें सबसे बुरा परिणाम अमेरिका को ही झेलना पड़ा था, क्योंकि उस समय भयंकर बाढ़ और उसके साथ सुखाड़ भी आया था, जिससे सफल के फसल के जो है पैदावार भारी मात्रा में कम हुई थी, जिसके कारण वस्तु का दाम में बेतहाश वृद्धि हो गया और कल कारखाने जो है बंद हो गए और अमेरिका में 400 बैंक जो है डूब गया था पानी में तथा एक लाख दस हजार कल कारखाने ठप हो गया था, बंद हो गया था, ठीक है। आइए समझ में आगे बात। अब आइए vvi प्रश्न के करते हैं आगे की ओर, ठीक है। <clears throat> Kakori कांड से आप क्या समझते हैं? चलिए, घटना है 9 अगस्त 1925 ईस्वी के मेरे भाई। ककोरी स्टेशन पर सरकारी खजाना को लूट लिया गया, जिसे ककोरी कांड के नाम से जाना जाता है। बताइए ककोरी कांड सुनने में कैसा लग रहा भाई, ककोरी कांड, ककोरी कांड। तो 9 अगस्त, ककोरी कांड 9 अगस्त 1950 ईस्वी को ककोरी स्टेशन से, ककोरी स्टेशन नेट पे सर्च करना ककोरी स्टेशन मिलता है। ककोरी स्टेशन पर सरकारी खजाने को लूट लिया गया था, जिसे ककोरी कांड के नाम से जाना जाता है। और इसमें भारत के चार क्रांतियों को फांसी दे दिया गया था, जिसका नाम क्रमशः राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, अशफाक उल्ला खां, ये सारे थे, ठीक है। समझ में आ गई ककोरी कांड। आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, जो अपने आप में vvi दिखाई पड़ रहा है। और हाँ, जितना vvi किए हैं उसको तो बहुत अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, नहीं तो बड़ा दिक्कत होगा मेरे भैया, ठीक है। देखिए, साइमन कमीशन से आप क्या समझते हैं? तो आंसर करेंगे साइमन कमीशन का गठन उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में किया गया था, जबकि भारत के मुंबई क्षेत्र में 1928 ईस्वी में आया था। और इसका अध्यक्ष सर जॉर्ज साइमन थे। कौन थे? Sir George Simon. और इसमें कुल सदस्य अंग्रेज थे, एक भी भारतीय सदस्य नहीं थे, ठीक है। और ना भारतीय सदस्य होने के कारण इसे सफेद साइमन भी कहा जाता था। इस बात को लेकर भारतीय जनता ने विरोध किया तथा लाला लाजपत राय ने साइमन कमीशन को वापस जाओ का नारा लगाया, जिसके विरुद्ध में लाला लाजपत राय को लाठी से पीटा गया, पीटा सॉरी पीट पीट कर हत्या कर दिया गया था, मारिए दिया गया लाला लाजपत राय को। समझ में आ गई बात? साइमन कमीशन याद रखना है। साइमन कमीशन से आप क्या समझते हैं, जिसे साइमन से सफेद कमीशन भी कह सकते हैं, और सफेद से ये भी याद हो जाएगा, सफेद कौन था, अंग्रेजवा था, और अंग्रेज तो था वो साइमन कमीशन में सदस्य जो थे अंग्रेज ही थे, ठीक है, और इसमें एक भी भारतीय नहीं थे। और इसी बात को लेकर विवाद किए, विरोध किए कौन, लाला लाजपत राय ने। तो विरोध किया कि कमीशन साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा लगाया, और इसमें उस क्या क्या लाठी से पीट पीट कर हत्या कर दिया, किसका, लाला लाजपत राय को। चलिए उद्देश्य क्या था समझिए, उद्देश्य लिख देना है, संवैधानिक सुधार, उत्तरदायी शासन दिया जाए या नहीं, ये था उसका उद्देश्य। आइए क्वेश्चन की ओर आगे की ओर लेके चलते हैं। नेहरू रिपोर्ट से आप क्या समझते हैं? तो आइए समझते हैं नेहरू रिपोर्ट से क्या समझते हैं, आपको समझाने की कोशिश करते हैं। जिस समय साइमन कमीशन का विरोध किया जा रहा था, उसी समय भारत के सचिव वीर केन हैंड एक चुनौती देते हुए कहा कि तुम एक अपना अलग संविधान बना लो। इस बात का दुख बहुत सारी पार्टी को लगा। तब मोतीलाल नेहरू ने 1928 ईस्वी को दिल्ली में एक प्रस्ताव पारित किया, जिसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। समझ में आ गया नेहरू रिपोर्ट, ठीक है। आइए जो इंपॉर्टेंट है उसे हम बार बार रिपीट करते हैं, आप लोग समझ ही रहे होंगे। VVI प्रश्न है, पूर्ण स्वराज क्या है? तो मेरे भाई पूर्ण स्वराज को उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर के अधिवेशन में पारित किया गया था और जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे, जिन्होंने ठीक 12 बजे रात्रि में को रावी नदी के तट पर, ठीक है, रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा को फहराया था। उसके बाद 26 जनवरी 1930 ईस्वी को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की गई थी, कर दिया गया था। 26 जनवरी 1930 ईस्वी को ही घोषणा कर दिया गया था। और इसे हम लोग का देश कब आजाद हुआ भूल गए, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। चलिए समझ में आ रही सारी बातें। अगला प्रश्न जो है VVI है, VVI पहले से लिख दिए। अब देखिए दांडी मार्च, दांडी मार्च, नमक सत्याग्रह से आप क्या समझते हैं? आइए समझते हैं। 12 मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा साबरमती आश्रम से एक आंदोलन चलाया गया था, जिसे नमक सत्याग्रह दांडी मार्च कहा जाता है। गांधी जी ने दांडी के तट पर पहुंचकर नमक कानून को भंग किया और आज के डेट में आपको बता दें नमक की कीमत बहुत ही कम है, उसी के वजह से नमक कानून को भंग कर दिया गया और अंग्रेजों से कहा नमक पर जो टैक्स लगाए हो उसे वापस कर लो, नहीं तो बहुत बड़ा आंदोलन होगा। और गांधी जी कुछ करते नहीं थे, बस आंदोलन की धमकी दे देते थे और आंदोलन की धमकी दिए, बस अंग्रेज चल दिए कि भाई फिर ये ना, ये बाबा बहुत आदमी को जुटाएंगे, फिर आंदोलन करेंगे, नारे लगाएंगे, जाम करेंगे, ये सारी चीज़ करते थे। उससे अच्छा है कि अपना कल्टी ले लें, ठीक है। आइए समझते हैं अगला, सविनय अवज्ञा आंदोलन से क्या समझते हैं? अवज्ञा आंदोलन से क्या समझते हैं? तो बात है मार्च उन्नीस नौ को। अब यहाँ पे ये सविनय अवज्ञा आंदोलन से आप क्या समझते हैं, मैं आपको बता दूं 1930 ईस्वी का। ऐसे कहीं कहीं आप लोग को 6 अप्रैल मिल जाएगा, ठीक है, जो बुक में नेट पे सर्च कीजिएगा 6 अप्रैल मिल जाएगा, लेकिन मार्च बुक में आपके बुक में है, नेट पे देखिएगा 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा ब्रिटिश उपनिवेशक, ठीक है, अब ये मार्च से स्टार्ट हुआ था, अप्रैल तक चला था, ठीक है, अप्रैल में ये घटना घटा था। तो ये ब्रिटिश उपनिवेशक सत्ता के खिलाफ जो दूसरा जन आंदोलन चलाया गया था, जिसे सविनय अवज्ञा आंदोलन कहा जाता है, इसमें तमाम जनता को एकजुट करने का कार्य किया गया था, ठीक है। इतना ही काफी है, उसके लिए ज्यादा बड़ा नहीं करना उसको, ठीक है। आइए आगे देख लेते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारणों का उल्लेख कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन का कारणों का उल्लेख करें। तो आइए बिल्कुल अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं, का उल्लेख करें। चलिए इसको समझ लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से, ठीक है। आर्थिक संकट, सबसे पहले तो आर्थिक संकट समझ लीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारण का वर्णन करना, तो आर्थिक संकट पहले समझना है, संकट ही है और कारण भी है, ठीक है, इसी इसी को कारण कहते हैं। तो हेडिंग लिख लिख के लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा नंबर मिलेगा आप लोग को। अर्थतंत्र से उत्पन्न वह प्रणाली जो कृषि, उद्योग, व्यापार के विकास को रोक दे उसे आर्थिक संकट कहा जाता है। आर्थिक संकट की शुरुआत 1905 ईस्वी में अमेरिका से हुआ था, मैंने पहले भी इस पे बात कर लिया है, जिसमें सबसे बुरा परिणाम अमेरिका को ही झेलना पड़ा, क्योंकि इस समय भयंकर बाढ़ के साथ साथ सुखाड़ भी आया था, जिससे फसल का पैदावार जो है भारी कमी मात्रा में हुई थी, जिसके कारण वस्तुओं का दाम जो है बेतहाशा बढ़ गया था और कल कारखाने जो है बंद हो गया था। अमेरिका के चार, चार हजार बैंक जो है डूब गया तथा एक लाख दस हजार कारखाने जो है ठप हो गया था। ये चीज़ मैंने पहले भी बताया था। उसी का दूसरा चीज़ है, कारण ही लिखना है किसका, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, ठीक है। उसी के कारण में आप लोग वो भी चिपका सकते हैं। साथ में नेहरू रिपोर्ट के बारे में भी हम आपको पढ़ाए हैं, तो आप समझ सकते हैं जिस समय साइमन कमीशन का विरोध किया गया था उसी समय भारत का सचिव जो थे विंकन हेड ने, विंकन हेड ने चुनौती देते हुए कहा कि तुम एक अपना अलग संविधान बना लो। इस बात को जो है बहुत बड़ा दुख हुआ और बहुत सारी पार्टी को लगा भी, ठीक है, दुख बहुत सारी पार्टी को लगा भी। तब मोतीलाल नेहरू ने 1928 ईस्वी में दिल्ली के एक प्रस्ताव पारित किया जिसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। ये चीज मैंने पहले बताया था। पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर अधिवेशन में पारित किया गया था, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। इन्होंने ठीक 12 बजे रात्रि में रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा को फहराया था। उसके बाद 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास, सॉरी उन्नीस सौ तीस वहां बता दिए, तो 1950 ईस्वी को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा किया गया था। सॉरी, ऊपर में जो हमने 1950 की जगह 50 बोले थे या 30 बोले थे मुझे भी याद नहीं है, बट 1950 होगा, याद रखेंगे। 26 जनवरी, जनवरी 1950 ईस्वी को ये स्वतंत्रता दिवस मनाने की थी किया गया था। गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस जो आप लोग मनाते हैं, तो स्वतंत्रता दिवस आप लोग मनाते हैं पंद्रह पंद्रह अगस्त, सॉरी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, और गणतंत्र दिवस जो मनाते हैं 26 जनवरी को मनाते हैं, ठीक है। तो ये घोषणा कर दिया है ऊपर, सॉरी उसके लिए इग्नोर करना वो मेरी बात को, क्योंकि वहाँ पे हमने शायद 1930 जिक्र कर दिया है, शायद बता दिया, नोट्स गलत हो गए होंगे, क्योंकि बहुत सारे अभी पढ़ना मुझे बाकी है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आप लोग को समझाना बहुत सारा चीज़ बाकी है, इसके झोल में वो झोल हो गया होगा, 1930 बोल दिए होंगे, सॉरी इग्नोर करना, थोड़ी सी बात है। और ये 26 जनवरी 1950 ईस्वी को स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा कर दिया गया। अब ये चीज़, तीनों चीज़ आपको मैंने पहले भी बताया था, लेकिन अभी भी बता रहे हैं, क्योंकि सारा का सारा चीज़ वहीं से खेल हुआ था। कारण लिखना था तो वही सारा कारण था। भारत छोड़ो आंदोलन से आप क्या समझते हैं? तो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त 1942 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा किया गया था और जिसका एक ही लक्ष्य था, भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को मिटाना है। इसे आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दे दिया था। अंतिम समय जब आया उसने बोला या तुम करो या मर जाओ, ठीक है, या मार डालो, डू एंड डाई, ठीक है, गांधी जी ने नारा लगाया। इसमें साठ हजार लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था तथा हजारों हजार की संख्या में मौत भी हो गई थी। किसमें याद आया? भारत छोड़ो आंदोलन से अगर आप पूछ दे तब ये सारी चीज लिखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी 9 अगस्त 1942 ईस्वी को हुआ था, गांधी जी द्वारा चलाया गया था, जिसके एक ही लक्ष्य था भारत से ब्रिटिश राज को मिटाना है। इस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा लगाया था, जिसमें साठ हजार लोगों को गिरफ्तारी भी हुई थी तथा हजारों हजार की संख्या में मौत भी हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन से आप ये लिख सकते हैं। फिर आते हैं यहाँ पे गांधी जी, गांधी जी राष्ट्रीय आंदोलन में क्या योगदान रहा। तो सबसे पहले राष्ट्रीय आंदोलन, सभी आंदोलन को इसमें लिखना होगा गांधी जी के। सबसे पहले चंपारण सत्याग्रह, जो मैंने आपको पहले ही अध्याय में पढ़ा दिया, मतलब सॉरी पहले ही पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। तो अप्रैल 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण जिला में गांधी जी के नेतृत्व में एक आंदोलन चलाया गया था, जिसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। इसमें बिहार और बंगाल के किसानों को अपनी खेती में, खेत में जो है धान और गेहूं की, मक्का की खेती करना चाहते थे, लेकिन ये चीज मैंने पहले बताया इसलिए इतना स्पीड बता रहे हैं। गोरे जमींदार ने नील की खेती करने के लिए मजबूर कर दिया और 20 कट्ठा खेत में बोला 3 कट्ठा नील की खेती करने अनिवार्य हो कर दिया था, जिसे तीन कटिया प्रणाली भी कहा जाता है। नील एक प्रकार का ऐसा फसल था जिसके एक खेत में लगाया जाता था, उस खेत का उर्वरा शक्ति जो, जो उपजाने की जो शक्ति होती है कमजोर कर देता है और किसानों की स्थिति एकदम दयनीय हो गई थी। और बिहार और बंगाल में जो है, बिहार और बंगाल के किसान रोने लगे, जिसे देखकर राजकुमार शुक्ला को ना रहा गया और उसने जल्दी से गांधी जी को बुलाया और गांधी जी ने कहने, गांधी जी के कहने पर अवैध वसूली 25% और तीन कठिया प्रणाली को वापस ले लिया। तो ये चीज़ मैंने पहले बताया, इसलिए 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 इतना स्पीड में आपको खींच दिए, ठीक है, कोई दिक्कत टेंशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। दांडी मार्च, तो ये भी मैंने बताया कि 12 मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा साबरमती आश्रम से एक आंदोलन चलाया गया था, जिसे नमक सत्याग्रह दांडी मार्च के नाम से जाना जाता है। गांधी जी ने दांडी तट पर पहुंचकर नमक आंदोलन को भंग किया और अंग्रेजों से कहा, नमक पर जो टैक्स लगाओगे उसे आपस कर लो, नहीं तो बहुत बड़ा आंदोलन होगा। और गांधी जी के आंदोलन से तो बहुत बड़ा अंग्रेज भाग ही जाते थे और बहुत बड़ा आंदोलन हो जाएगा, तो छोड़ के चला दिया कि भाई छोड़, नमक पे टैक्स नहीं लगेगा। फिर आता है भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो की शुरुआत हुआ था 9 अगस्त 1942 ईस्वी को गांधी जी के द्वारा किया गया था, जिसका एक ही लक्ष्य था, ब्रिटिश साम्राज्य को मिटाना है। इस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो या do and die का नारा लगाया था, जिसमें साठ हजार लोगों की गिरफ्तारी कर लिया गया तथा हजारों हजार की संख्या में मौत भी हो गई थी। ये था सारे थे किसके, ये सारे किसके थे आंदोलन। चलिए मैंने इतना स्पीड में पढ़ा दिया, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। गांधी जी के राष्ट्रीय आंदोलन में क्या योगदान रहा, तो सब आंदोलन जो था आप लोग को मैंने पहले भी समझाया और फिर से समझाया। तो चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह आप लोग लिख देंगे। आते हैं दूसरा दांडी मार्च, तीसरा भारत छोड़ो आंदोलन, ये सारे लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। आइए फिर से एक प्रश्न आता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के परिणामों को लिखें। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो प्रमुख परिणाम है निम्न इस प्रकार लिखना आप लोग को कि इस आंदोलन में वानर सेना तथा मंजरी सेना को का प्रयोग किया गया था। प्रभात फेरी के माध्यम से जनता को एकजुट होने का कार्य किया। और दूसरा जो था परिणाम, नशीली वस्तुओं की बिक्री पर रोकथाम। अगला जो है तीसरा, महिला इस आंदोलन में भाग लेकर समाज का विस्तार किया। चौथा, भारतीय जनता में राजनीतिक चेतना को जगाया गया। पांचवा जो है 1935 ईस्वी को भारत शासन अधिनियम को पारित किया गया, ठीक है। ये सारे चीज थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन के परिणाम को लिखें तो इस प्रकार लिखेंगे जो मैंने अभी आपको पांच बताया। फिर आते हैं अगला प्रश्न जो है vvi है, vvi को मत भूलना। गांधी इरविन समझौते से आप क्या समझते हैं? तो गांधी जी जो थे और इरविन के बीच 5 मार्च 1931 ईस्वी को एक समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। इसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता था। और इसका प्रमुख उद्देश्य था, पहला, नमक बनने की आज़ादी, दूसरा, कैद, भारतीय कैदी को रिहा कर दिया जाए, तीसरा, लूट के धन को वापस कर लिया जाए, और चौथा, दमन चक्र की नीति बंद कर दी जाए, ठीक है। ये सारी चीज। आइए आगे हम लोग समझते हैं गांधी काल क्या है। गांधी काल क्या है, इसमें पूरे अध्याय में गांधी जी के बारे में पढ़े और कुछ किसी चीज के बारे में नहीं पढ़े हैं, ठीक है। तो 1919 ईस्वी में, 1919 ईस्वी से और 1919 जैसे याद आता है आप लोग का याद आता हो जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, 1919 से। अब देखिए 1919 से लेकर 1947 तक काल को गांधी काल के नाम से जाना जाता है। 1919 से 1947 मतलब आज़ादी तक गांधी काल के नाम से जाना जाता है। अब देखिए, तीनों गोलमोल सम्मेलन लंदन में हुआ था। कुछ मेन फैक्ट्स आप लोग को बताते हैं। जॉर्ज पंचम के शासन काल में 1930, 1931 और 1931 लंदन में गांधी जी भाग लिए थे। बात समझ में आया? नहीं आया? फिर से समझिए। देखिए गांधी काल क्या है, तो 1919 से 1947 तक के काल को गांधी काल कहते हैं। और तीनों गोलमोल सम्मेलन लंदन में हुआ था, जिसे जॉर्ज पंचम के शासनकाल में हुआ था। कब हुआ था? जॉर्ज पंचम के शासनकाल में हुआ था। और ये 1930, 1931 और 1932 में कहाँ में हुआ था? तो लंदन में हुआ था। कहाँ? लंदन में। और गांधी जी जो है तीनों में भाग लिए थे। आइए आगे समझते हैं। आगे है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कैसे हुई थी, इसके उद्देश्य को लिखें। तो आंसर करके लिखना है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पूर्व कोई भी संख्या नहीं थी, फिर भी लोगों का विकास किया जा रहा था तथा इल्बर्ट बिल शास्त्र अधिनियम और भारतीय लोगों की प्रक्रिया को देखते हुए राजनीतिक संस्था के गठन जो था, गठन का अभाव अभाव हुआ और उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में ए ओ ह्यूमन के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय संघ का गठन किया गया और इस संघ को अधिवेशन की घोषणा पहले पूना में किया गया था, परंतु अचानक लोग जो है प्लेग रोग से प्लेग रोग से ग्रसित होने लगा और प्लेग रोग जो है फैल जाने के कारण इसकी बैठक गोकुलदास संस्कृत तेजपाल कॉलेज मुंबई में किया गया था और अंततः अठारह दिस सॉरी अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया था। इसके प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी तथा सचिव ए ओ ह्यूम थे। इसका उद्देश्य के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। चलिए उद्देश्य के बारे में हम लोग समझ लेते हैं पहले। तो यहाँ पे देखिए पांच उद्देश्य हम आपको बताएंगे और उससे पहले हम आपको कुछ चीज़ें शो करवाते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे इतने प्रश्न थे आपको इसमें सभी के सभी प्रश्न हम आपको क्लियर करवा दिए। तो इससे पहले जो है कुछ चीज़ बताते हैं, अगर आप लोग को इसका pdf डाउनलोड करना है तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिलेगा, वहाँ पे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लेंगे तो बेहतर होगा आपके आगे के लिए भी और अभी के लिए भी। ज्वाइन करने के बाद आपको उसमें इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट pdf मिलते रहेगा सब दिन, ठीक है। तो ये चीज़ कर लेना है। अगर आप लोग को कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर दे सर यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा। साथ में अगर कोई भी चीज़ सब्जेक्ट या कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आ रहा तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तो आगे हम उसका आ, करेंगे जो करने का होगा, मतलब वीडियो बना के देंगे आप लोग को, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, और वीडियो को जितना हो सके दोस्तों के साथ शेयर कर देना और लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आज की जो क्लास थी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, हम आपको पहले भी बता चुके हैं, ठीक है। जो जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण था वो सारे क्वेश्चन हम आपके साथ शेयर भी किए। और ये देखिए, मतलब शुरू से लेके अंत तक जो बच्चे देखे होंगे वो मुझे कमेंट करना कि सर मुझे, मैंने ये सारे के सारे वन से लेके मतलब शुरू से लेके अंत तक आपकी वीडियो को रिव्यू कर लिया, देख लिया, ठीक है। तो मैंने इतने सारे पेज आपको कवर करवा दिया। अब छोटा सा है तो उसे भी हम सोचेंगे अभी कवर कर लें, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोग को। आइए समझते हैं। देखिए, भारत के लोगों को भाईचारा के संबंध में स्थापित करना, ठीक है। दूसरा था धर्म, वंश, जाति का भेदभाव मिटाना, और तीसरा था साम्राज्य के कल्याण करना, और चौथा था एकता एवं अखंडता स्थापित करना, और ये जो था शिक्षा का प्रकार, ठीक है, शिक्षा का प्रकार। तो इस अध्याय को हम यहीं पे खत्म करते हैं। आपका जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन था तथा जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन था, सारे के सारे क्वेश्चन को हमने कवर कर लिया एक ही वीडियो में, ठीक है। और हाँ, आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था इस, इस सॉरी अध्याय से, इस अध्याय से, उसको भी हम लोग ने इसी वीडियो में कवर कर लिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। इससे पहले हमने तीन अध्याय कंप्लीट करवाया है, तीनों अध्याय का वीडियो बस एक एक वीडियो में, ये पहला, दूसरा, तीसरा, एक एक वीडियो में कंप्लीट है। तो उसमें भी मैंने यही प्रक्रिया अपनाया है, लॉन्ग, शॉर्ट और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सामने डील कर दिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप लोग इस वीडियो को अगर नया देख रहे हैं, यदि शुरुआती दौर से देख रहे हो सब वीडियो देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो वो वीडियो अभी यहाँ पे आप लोग को सामने शो करवा देंगे, आप लोग जाके ज़रूर देख लेना, ठीक है। और साथ ही हम आपको बता दें, वीडियो पे बहुत कम लाइक करते हो आप लोग, तो आज लाइक ज़रूर करना, ठीक है, और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो हाँ मेरे दोस्त, मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, और तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर। अब देखिए यहाँ पे जो है 58 मिनट हो चुका है। मैंने, मैं सोच रहा था कि एक घंटा हो ही जाएगा, बट चलिए दो मिनट कुछ नहीं, चलिए आप लोग एंजॉय कीजिए।